ओम सिरी गनेशायनम दोस्तो एश्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हर दिक्ष्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पांच दिसम्बर सौंबार के रासी फल के बारे में कि इह दिन मकर रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिश और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ मैं नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंस सके चलिए दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मकर राशी वालों के लिए सौंबार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज आपके उच इस्तर के अधिकारी से संबंध बहतर होने से अच्छी पोजिशन प्राप्त होनी की संभवना बन सकती है अच्छा धनलाब प्राप्त होनी की भी आज संभवना बन सकती है यदि आप कोई कार्रे करते हैं तो आपको अच्छी सफलता प्राप्त हो सकती है दोस्तों साथी साथ आपको आज कुछ नए अवसरों की प्राप्ती होगी और उन अवसरों को अपने पक्ष में मोडने के लिए आपके पास पूरी उरजा और सैन सकती भी होगी आप आज जिस भी किसी काम में हाथ डालेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी और सुचार रूप से आज आपके सभी कार्रे आसानी से बनते चले जाएंगे जिस से आपकी आर्थिक इस्तितियां भैतर होने की संभवना पाई जाती है आज आर्थिक लाब के लिए किया गया प्रियास सफल हो सकता है साथी साथ आप अपने ग्यान को बढ़ाने और लोगों से अपने विचार बाटने में भी आप दिल चस्पी रखेंगे आप दूसरों की जवर्तों को ध्यान में रखते हुए सामानने से अधिक विचार सील होंगे परीजनों से मदद पाने की आपकी इक्षा आपको सेयोग पाने के लिए प्रेरित करेगी दोस्तों आज भविच्से के लिए योजनाएं आप बना सकते हैं जो आगे चलकर आपके लिए काफी सुब फल दायक रहेंगी सत्ता से जोड़े लोगों के साथ अच्छे संबंद बन सकते हैं धार्मिक और अध्यात्मिक कारों में रूची बढ़ेगी कारोबार में अच्छा मुनाफ़ा आप कमा सकते हैं दिया हुआ धन आज आपको वापस मिल सकता है सोच समझ कर काम करें अनुवबी लोगों की सला आज जरूर लें आपके लिए फायदेबंद रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं जब के लिए क्या नेगेटिव रह सकता है दोस्तो आज गाड़ी और घर की प्राप्ती के लिए किया गया प्रियास में बादाएं उत्पन हो सकती हैं यदि आप नौकरी करते हैं तो केरियर को लेकर उतार चड़ाव की इस्तितिया आज आपको देखने को मिल सकती हैं परंतु परियास करने से अच्छा लाब प्राप्त होने की भी संभावना आज पाई जाती हैं दोस्तो साती सात आपको अपने परिवारिक शुकों में आज कुछ कमी देखने को तो मिलेगी ही साती सात इन सभी समस्याओं के कारण आपका मानसिक तनाव भी बढ़ सकता है जिसका विपरीत असर आपकी सेयत पर पड़ेगा आज सत्रू अंद्रूनी समस्या भी हो सकता है किसी तरह का कोई विवाद चल रहा है तो सावधान रहने की आज आवा सकता है यदि किसी तरह का कोई कोट मुकद्वा या प्रॉपर्टी से सम्बंदित कोई विवाद है तो ज़्यादा प्रियास ना करें अन्यता इस्तितियां विपरीद दिसा में हो सकती हैं दोस्तो साथ साथ चिंता या तनाव से आप बचें इस समय ऐसी कोई घटना होगी जिन से निवट पाना आपके लिए मुश्किल हो सकता है अपनी हर गलती से कुछ सीखें और अगली बार उसे धोराने से बचें समय प्रवंदक की जगा प्रात्मिक्ता प्रवंदक बने कोई अपॉइंटमेंट या अन्य कैई महतपूर्ण चीजे के भूली की भी आज संभवना बन सकती है दोस्तो बेवजा के डर को मन से निकालें और परिश्रम से कार्रे में जूटें नकारात्मक विचारों से बचें अन्यथा परिवार में कलह होने की संभवना रहेगी अधिक परिश्रम से शाररिक और मांसिक रूप से धकान का अनुबब आज आप करेंगे इसका असर रिस्तो पर पड़ सकता है थोड़ा सावधान रहें दोस्तो बात कर लेते हैं जब की लव लाइफ कैसी रहनी वाली है दोस्तो आज के दिन आप लोग अपने प्रेम जीवन का पूर्ण रूप से आनंद लेंगे यदि आप किसी से प्यार करते हैं तो इस समय उन्हें प्रपोज कर सकते हैं इसके लिए इस्तिती आपके लिए काफी अनुकूल है परंतु यह काम आपको जल्द ही कर लेना चाहिए प्रेमी प्रेमिका के आपसी संबंद आज मदुर होने की संभवना पाई जाती है सातिसास दोस्तो प्यार महबत के मामले में दवाब बनाने की कोशिस ना करें यदि इस समय आप दोनों के बीच किसी तरह का विवाद है तो उसे सुल जाने की कोशिस करें यदी नई relationship है तो उसमें कोई भी जल्दबाजी में फैसला ना करें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाइक केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो आज वैवसाइक गती विद्यों में परिसानिया आ सकती है लेकिन कटिन परिश्रम से क्यारों में सफलता मिलेगी और धनलाब की काफी अच्छी इस्तिती रहेगी करे छेत्र में काम के अधिक्ता रहने से शारारिक और मांसिक रूप से ठकान का अनुभव आज आपकर सकते हैं कोट का चैरी से संबंदित आपको कोई अच्छी खुसकबरी आज प्राप्त हो सकती है विद्यार्तियों के लिए समय अच्छा है नौकरी करने वाले जातकों के लिए भी समय आज का काफी मिला जुला रहेगा जिहां दोस्तो आज का समय आपकी आर्थिक इस्तिती को मजबूत बनाने में काफी महतपूर सावित होगा और आप परिवारिक संपत्ती प्राप्त कर पाने में भी आज सफल हो सकते हैं जिससे आपको काफी खुसी का अनुभव होगा दोस्तो बात कर लेते हैं जब का स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपको अपने खानपान पर विशेश रूप से ध्यान देने की जवर्त बनी हुई रहेगी आपको ये सुनिश्चित करना होगा कि आपको अपने स्वास्त में लापरवाई नहीं करनी आज आपको अपनी सेहत के मामलों में मिले जुले परिणाम देखने को मिलने वाले रहेंगे दोस्तो मद्ध्यान के बाद आज आपका स्वास्त बिगड सकता है वहाँ चलाते समय शावधानी बरते दोस्तो अपने भोजन सामगरी पर आप विशेश रूप से ध्यान दें और समय निकाल कर अपने लिए प्रते दिन नियमित रूप से एक्सरसाइज करें ताकि आप श्वैम को चुस्त दुरुस्त बनाए रख पाने में सफल हो इसने दोस्तो अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजना योग करें वियाम करें स्वास्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपाय क्या है दोस्तो हम आपको जो इस उपाय को बताने जा रहे हैं इस उपाय को आपको आज रात यानि सौंबार की रात को आपको यह उपाय करना है जिया दोस्तो आपको करना क्या है जिया दोस्तो आज रात जब भी आप सोएं तो सोने से पहले आप एक लोटे में दूद या फिर जल भरकर अपने सिरहाने रखें और फिर सो जाएं और जिहां दोस्तो इसके बाद आप अगली सुबा यानि मंगलवार की सुबा जल्दी उठें इस नान आदी से निर्वत्र होने के बाद आप उस लोटे को भगवान भोलेनात का इसमरन करते हुए पीपल की जड़ में अरपित करें जिहां दोस्तो इतना कर ने मात्र से ही भगवान भोले नात बहुत जल्द प्रसन होंगे और आपकी समस्त मनों कामनों को पूर्ण करेंगे जहां दोस्तों आपकी सुपाय को अवश्य करें आपको अवश्य ही लाब प्राप्त होगा दोस्तों भगवान भोले नात का असिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जै भोले ना तवस्चे लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद